Hello guys, my name is Kuldeep and welcome to Study Funda. आज का जो लेक्चर होने वाला है वो काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो, होने वाला है, because इसमें हम अभी के जो काफ़ी ज़्यादा जो फेमस इशू है उसके बारे में बात करेंगे, जिसका नाम है पेंडोरा पेपर लीक्स। ये हर न्यूज़ चैनल, हर न्यूज़पेपर में इसके बारे में न्यूज़ है, तो जानेंगे इसके बारे में आखिर पेंडोरा पेपर लीक्स की जो इन्फॉर्मेशन है, ये जो न्यूज़ है आखिर वो क्या है। और ये जो पेंडोरा पेपर जो लीक्स है ना, वो आई सी आई जे मतलब international consortium of investigative journalist, मतलब एक इंटरनेशनल ग्रुप है जो ऑल ओवर जो वर्ल्ड में जितने भी जर्नलिस्ट हैं उनका ये ग्रुप है। तो ये जो रिपोर्ट है ना वो इन आई सी आई जे वाले जर्नलिस्ट ने लीक करी है। तो इस लेक्चर हम जानेंगे, तो इस लेक्चर में बने रहिए और काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट फैक्ट्स और कुछ नॉलेज इसमें मिलेगी, ठीक है। तो चलिए इस लेक्चर को हम स्टार्ट करते हैं। तो जैसे कि ये साइट पर, जैसे कि आई सी आई जे की साइट पर लिखा है कि Pandora papers and offshore data tsunami, मतलब ऑफशोर डेटा सुनामी मतलब जो डेटा है ना, काफ़ी ज़्यादा डेटा इसमें लीक हो गया, तो वो इसी को बोला है कि एन ऑफशोर डेटा सुनामी। और ये जो ऑफशोर इसलिए बोला गया क्योंकि जितनी भी सब चीज़ें हैं वो आउट ऑफ द कंट्री ही मिली हैं, तो इसी वजह से इनको ऑफशोर डेटा सुनामी बोला। तो इसमें 11.9 मिलियन रिकॉर्ड्स ऐसे हैं मिले हुए हैं। तो 11.9 मिलियन रिकॉर्ड मतलब बहुत ज़्यादा हो गए, मतलब एक जैसे एक मिलियन में कितने होते हैं 10 लाख, एक मिलियन में 10 लाख, तो 10 मिलियन कितने हो गए 1 करोड़, तो ये हो गया 11 मिलियन, मतलब 1 करोड़ से ज़्यादा के इसमें डॉक्यूमेंट्स इसमें मिले हुए हैं। तो ये इसका कहना है। तो अब जिसका तो इनका क्या नाम है, इस चीज़ को पहले टर्म को याद रखना, पेंडोरा पेपर्स। जैसे इससे पहले पनामा पेपर्स या वही न्यूज़ में चला था, या पैराडाइज पेपर भी न्यूज़ में चला था, सेम ऐसे ही पेंडोरा पेपर्स है। तो इस चीज़ को याद रखना। तो जैसे इसमें लिखा हुआ है, Pandora paper investigation is the world largest ever journalistic collaboration involving more than 600 journalists from 150 media outlets in 170 country। मतलब इसमें बोला है कि ये जो पेंडोरा जो पेपर इन्वेस्टिगेशन वो अब तक की सबसे वर्ल्ड लार्जेस्ट, वर्ल्ड सबसे बड़ी एवर जर्नलिस्ट, जर्नलिस्ट कोलेबोरेशन है, जिसमें 600 से ज़्यादा जर्नलिस्ट इसमें इन्वॉल्व हैं और वो 600 से ज़्यादा जर्नलिस्ट 150 मीडिया आउटलेट से जुड़े हुए हैं जो कि 117 कंट्री से बिलोंग करते हैं, ठीक है। तो ये तो इसकी इन्फॉर्मेशन होगी आई सी आई जे के बारे में और पेंडोरा पेपर्स लीक के बारे में। अब देखते हैं इसके बाद, पहले तो इस आई सी आई जे के बारे में थोड़ा देखते हैं। आई सी आई जे, ठीक है, international consortium of investigative journalist. तो ये एक यूनिक ऑर्गेनाइजेशन यूएस बेस्ड है और ये नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है। तो इस चीज़ को रखना, ये नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है यूएस की, ठीक है। तो इसमें सबसे, इसमें 100 से ज़्यादा मीडिया ऑर्गेनाइजेशन इसमें इन्वॉल्व है, इसके साथ हैं, जिसमें वर्ल्ड से, जिसमें काफ़ी सारी कुछ जो फेमस आउटलेट है मीडिया के, लाइक बीबीसी हो गया, या न्यूयॉर्क टाइम्स हो गया, या गार्जियन हो गया, या असाई सिम्बन हो गया, तो ऐसे काफ़ी सारे मीडिया की जो ऑर्गेनाइजेशन इससे लिंक्ड है। तो इस, तो ये वर्ल्ड के जितने जर्नलिस्ट हैं इन सबका ये ग्रुप है, तो ठीक है। तो इसको याद रखना, आखिर ये काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में तो ऐसे क्वेश्चन, ये इस तरीके क्वेश्चन आ जा सकते हैं, ठीक है। Then इसमें देखें तो ये जो पेंडोरा पेपर लीक्स हुआ तो इनमें 11.9 मिलियन के ऐसे फाइल्स जो हैं वो ऑल ओवर वर्ल्ड में लीक हो गए हैं। तो जिस जो कि 14 ग्लोबल कंपनी जो कॉर्पोरेट सर्विस है फर्म है उनसे रिलेटेड है, जिसमें दो उनतीस हज़ार से ज़्यादा ऑफशोर जो शेल कंपनी वो और जो प्राइवेट ट्रस्ट है उनसे लिंक्ड है। मतलब मैं इसका मतलब बताऊंगा, जो ऑफशोर शेल कंपनी हो गई या जो प्राइवेट ट्रस्ट हो गई, इनका मैं आगे बताऊंगा। तो शेल कंपनी और प्राइवेट ट्रस्ट इसमें इन्वॉल्व है, तो इनका क्या रोल है इस लेक्चर में हम जानेंगे ठीक से। और इस ये जो जितनी भी चीज़ें हैं वो अलग अलग कंट्री से लिंक हैं, मतलब उनसे जुड़ी हुई, लाइक सिंगापुर हो गया, न्यूजीलैंड हो गया, यूनाइटेड स्टेट हो गया, और बाकी ऑल ओवर वर्ल्ड में ऐसे काफ़ी सारे कंट्री से ये लिंक है। तो इस चीज़ को भी याद रखना। तो जैसे मैं बोला कि सेल कंपनी, तो एक सेल कंपनी क्या होती है, मतलब दो टाइप होती है, एक होती है शेल कंपनी और एक होती है शेल कंपनी। और ये जो पेंडोरा पेपर लीक्स हुआ है इसमें शेल कंपनी का रोल है, और लेकिन दूसरी टाइप की भी कंपनी होती है शेल कंपनी। तो इन दोनों के बारे में डिफरेंस देख लेते हैं। तो पहले देखते हैं शेल कंपनी के बारे में। तो शेल कंपनी एक वो कंपनी होती है, मतलब एक तरह की कंपनी होती है लेकिन वो इनएक्टिव होती है, मतलब एक कंपनी बना दी बट वो ऑन पेपर ही उसकी वैल्यू है, मतलब ऑन पेपर ही वो एक्टिव है। वैसे अगर फिजिकली देखे जाए तो उसका ना ही कोई ऑफिस है, ना ही कोई कुछ वर्क कर रही है, ना ही उसमें कुछ एम्प्लॉय है, बस वो पेपर पर ही है कि वो एक कंपनी है, तो उसको बोलते हैं शेल कंपनी। और शेल कंपनी मतलब एक रेडीमेड कंपनी होती है जो ऑफशोर होती है, जिसका मतलब वो ऑलरेडी मतलब इनएक्टिव तो होती, वो एक्टिव तो होती है, उसमें कुछ मतलब उसमें कुछ एक्टिविटी तो होती है लेकिन ऑफ मतलब ऑफशोर होती है, बाहर होती हैं और रेडीमेड कंपनी होती हैं, ठीक है। तो ये एक बड़ा मेजर डिफरेंस होता है शेल कंपनी और शेल कंपनी के बीच में, ठीक है। तो shell company are those company that are majorly in use by law firms and have been legally registered to be use currently और इन फ्यूचर, ठीक है। तो ये इसका मीन हो गया। इसके अलावा जैसे मैं बताया कि पनामा पेपर्स और जो पैराडाइज पेपर हैं वो भी इससे पहले न्यूज़ में रहते हैं। तो पनामा पेपर और paradise paper deal largely with offshore entities set up by individual and corporation respective. मतलब जो पनामा पेपर थे या जो पैराडाइज पेपर थे वो भी इसी तरीके से लिंक थे जो ऑफशोर एंटिटीज थी, मतलब जो जो किसी कंट्री से बाहर जो एंटिटी होते हैं उनको ऑफशोर एंटिटीज बोलते हैं। तो वो अलग अलग इंडिविजुअल से भी रिलेटेड थी और जो कॉर्पोरेशन उनसे भी रिलेटेड थी। तो उनमें पनामा और पैराडाइज पेपर इन सबकी इंफॉर्मेशन थी। जैसे ये जैसे कि अभी जो पेरोडा पेपर में चला है तो इस इस तरीके से, ठीक है, इस चीज़ को आप याद रखना। ये पनामा पेपर्स, पैराडाइज पेपर, इनमें सबकी इंफॉर्मेशन थी जो कि लीक हो गई इसी की तरह। तो जैसे कि इसमें बताया जो अभी हुआ है, तो इसमें 336 से ज़्यादा पॉलिटिशियन ऑल ओवर वर्ल्ड से इसमें इन्वॉल्व हैं और इसमें एक्सपोज हो गए। Leak were from more than 90 countries से ये रिलेटेड होंगे। और इसके अलावा कुछ टेरिटरीज टेरिटरीज भी हैं इसमें, वो इसमें इन्वॉल्व हैं। तो तीन सौ छत्तीस हज़ार पॉलिटिशियन इस रिपोर्ट में लीक हुए हैं, मतलब उनके बारे में थोड़ा पता चला है। इसके अलावा they use entity in secrecy jurisdiction to buy real estate, hold money in trust. इसके अलावा मतलब इसमें ये बोला गया है कि मतलब सीक्रेटली वो एक जुडिक्शन उनके पास था और वो ट्रस्ट क्रिएट कर दिया। मतलब ट्रस्ट का मतलब ये है कि वो उन्होंने एक ट्रस्ट बना दिया और ट्रस्ट के लिए एक ट्रस्टी भी बना दिया, तो उनकी जो भी चीज़ें हैं वो एक ट्रस्टी एग्जीक्यूट कर रहा है, उसको बना दिया। ट्रस्ट का मतलब क्या होता है, विश्वास रखना। तो एक पर्सन को उन्होंने ट्रस्टी बना दिया और वो उनके लिए वो सब चीज़ें कर रहा है, है उनकी चीज़, लेकिन वो सब चीज़ें कौन देख रहा है, वो है ट्रस्टी, ठीक है। तो उनके ब्याह में वो सब चीज़ें देखना, वो जिसको जिसको हम क्या बोलते हैं ट्रस्टी, और क्या बना दिया ट्रस्ट, वो ऑफ शोर बना था। तो इसमें दो चीज़ें इंपॉर्टेंट होती है, शेल कंपनी और दूसरा ट्रस्ट, ठीक है। तो इस चीज़ को याद रखना। इनमें काफ़ी सारे पॉलिटिशियन में मैं इन, इसमें इन्वॉल्व है, रशिया के भी काफ़ी सारे पॉलिटिशियन इन्वॉल्व है। इसके अलावा शकीरा जो कि पॉप सिंगर है वो भी इनका नाम सामने आया, और जो इंडिया के सचिन तेंदुलकर इनका भी नाम सामने आया। Then Pakistan के काफ़ी सारे पॉलिटिशियन के भी नाम इसमें इस रिपोर्ट में आया है, ठीक, इस चीज़ को भी याद रखना। Then ये इसकी जो आई सी आई जे साइट है उसका ये ऑफिशियल कटआउट मैंने लिया है। तो इसमें आप देखोगे तो ऑल ओवर वर्ल्ड से तीन सौ छत्तीस पॉलिटिशियन है जिसमें पेंडोरा पेपर्स में इसमें इनका नाम आया है। इसके अलावा इंडिया में देखा जाए तो हम इंडिया में गौर करते हैं तो इंडिया में ऐसे छः पॉलिटिशियन का नाम इसमें आया है। अभी इस रिपोर्ट में पूरी तरीके से आया नहीं, लेकिन इसमें यह है कि छः पॉलिटिशियन इस रिपी-, इस रिपोर्ट में इनका नाम आया है, ठीक है। तो इस चीज़ को आप याद रखना। इसके अलावा जैसे बताएं इंडिया की तरफ, इंडिया में से ही अनिल अंबानी का भी नाम आया है। Then इसके अलावा जैकी श्रॉफ का भी इस रिपोर्ट में नाम आया है। Then जैसे मैं बताया ट्रस्ट का भी इसमें दो कंपनी, जैसे सेल कंपनी के बारे में मैंने बता दिया, दूसरा है ट्रस्ट। ट्रस्ट के बारे में देखते हैं तो एक ट्रस्ट क्या होता है, a trust can be describe as a fiduciary arrangement where a third party refer to as trustee. मतलब जैसे मैं बताया कि एक ट्रस्ट हो गया और ट्रस्ट को संभालने वाला कौन होता है, ट्रस्टी। तो वो एक थर्ड पार्टी हो गया, वो मतलब वो क्या करता है, वो अपने पास एसेट रखता है और किसके व्याप में, जो जिसकी एसेट मतलब जो असली मालिक होता है वो उनकी देखभाल करता है, उनके एसेट्स की या उनके जो भी सामान होता है, मतलब जो भी या मनी हो गया कुछ भी हो गया, उनके एसेट मतलब एसेट बोल देते हैं, एक ब्रॉटम हो गई, तो उनके एसेट की रखवाली कौन करता है, ट्रस्टी, ठीक है। तो इस चीज़ को याद रखना। और ट्रस्टी देखता है किसको, ट्रस्ट को। तो ये एक मीनिंग हो गया ट्रस्ट के बारे में, ठीक है। तो hold asset on behalf of individual organisation that are to be benefit from it, ठीक है। तो ये मेन मतलब हो गया ट्रस्ट का, ठीक है। इस चीज़ को आप याद रखना।
तो इसमें शेल्फ कंपनी और ट्रस्ट, ये दो के बारे में ज़्यादा, ये दो टॉपिक काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, तो इन चीज़ को याद रखना, तो ये डायरेक्टली एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, ठीक है। Then इसमें हम देखेंगे तो आखिर ये रीज़न क्यों है कि ऐसे सारे ट्रस्टी को ओवरसीज ट्रस्टी बनाना, इनके कुछ रीज़न ये है कि सीक्रेसी, मतलब इन सब चीज़ों में सीक्रेसी काफ़ी ज़्यादा होती है, इनकी जो सीक्रेसी कहीं भी लीक नहीं होती कभी कभार, लेकिन अब जो लीक हो गए Pandora Paper Leak में वो हो गई, लेकिन मोस्ट ऑफ the time ऐसी कोई भी सीक्रेसी लीक नहीं होती। इसके अलावा maintain a degree of separation of from personal asset, मतलब जो उनके पर्सनल एसेट्स होते हैं उनसे सेपरेट रखना, मतलब एक तो उनके पर्सनल एसेट जिनको वो टैक्स, जिनके ऊपर वो टैक्स दे रहे हैं, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिनके ऊपर वो टैक्स नहीं देते, तो वो जो चीज़ें होती हैं वो इस वो ट्रस्ट ही ट्रस्ट के रूप में वो रखते हैं, ठीक है। तो एक दूसरा रीज़न ये हो गया। इसके अलावा कुछ ग्रे एरियाज होते हैं जो इंडियन टैक्सेशन, टैक्सेशन के उसमें, जैसे कि जैसे कि इसमें एक एग्जांपल दे रखा है कि जो रेजिडेंट, इंडियन रेजिडेंट होते हैं, अगर वो ऐसे कुछ चीज़ें करते हैं जैसे कि to report their foreign financial interest and asset, मतलब जो जो इंडियन रेसिडेंट हो गए, अगर उनकी देश के बाहर, मतलब इंडिया के बाहर उनकी कोई चीज़ होती है तो उनको इंडियन टैक्सेशन, जो इंडियन टैक्स सिस्टम है उसके बाद उनको बताना पड़ता है। लेकिन जो एनआरआई जो होते हैं उनको ये सब चीज़ें, इन सब चीज़ों की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो so NRI are not required to do this, ठीक है। तो ये दो, ये एक मेजर पॉइंट होता है, डिफरेंस है रेसिडेंट इंडियंस में और एनआरआईज में, ठीक है। इस वजह से ये ट्रस्ट का जो रोल है काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है। Then इसमें और देखें इंटरनेशनल कॉपरेशन क्या है इंडिया का इन सब चीज़ों में, तो इंटरनेशनल कॉपरेशन है कि डबल टैक्सेशन अवॉइडेंस एग्रीमेंट, मतलब इंडिया ने काफ़ी सारे कंट्रीज़ के साथ ये double taxation avoidance agreement sign किया। मतलब इसका मतलब ये है कि कोई, जैसा कि कोई आदमी है, उसका जो, कोई आदमी उसका बिजनेस इंडिया में भी है और उसका बिजनेस किसी कंट्री में मान लेते लाइक मॉरिशस में भी है, तो जो, जो वो आदमी है वो इंडिया में भी टैक्स पे कर रहा है और वो मॉरिशस में भी टैक्स पे कर रहा है, तो मतलब उसको दो दो बार टैक्स पे करना पड़ता है। तो इंडिया जो है, जैसे इंडियन गवर्नमेंट हो गई, तो इंडिया गवर्नमेंट मलेशिया गवर्नमेंट के साथ एक एग्रीमेंट साइन, साइन कर ली जिसका नाम है डबल टैक्सेशन अवॉइडमेंट अवॉइडेंस एग्रीमेंट। तो, तो इस अवॉइडेंस एग्रीमेंट का मतलब ये है कि जो, जो पर्सन जो बिजनेस कर रहा है दोनों कंट्री में, उसको ये दोनों टैक्स ना दे के वो एक म्यूचुअल टैक्स देगा, तो उसको बोलते हैं डबल टैक्स अवॉइडेंस एग्रीमेंट। दो बार टैक्स को अवॉइड करके उसको सिर्फ एक बार टैक्स दिया जाएगा, तो इसका ये मतलब है। Then इसके अलावा automatic exchange, exchange of information इसमें शेयर की जाएंगी, मतलब जो इंडिया किसी अदर कंट्रीज़ के साथ करता है तो इसमें ऑटोमेटिक एक्सचेंज ऑफ इंफॉर्मेशन हो। इसके अलावा foreign account tax compliance act है यूएसए के साथ, तो ये इंटरनेट जो ये इंटरनेशनल कॉपरेशन है इंडिया का बाकी अदर कंट्रीज़ के साथ। इसके अलावा India sign double tax avoidance agreement और D T S with 88 country, मतलब इंडिया ने अब तक 88 कंट्रीज़ के साथ ये double tax avoidance agreement sign किया है, तो ये नंबर भी याद रखना। इसके अलावा अगर इन फ्यूचर कोई भी किसी कंट्री के साथ वो ये एग्रीमेंट साइन करता है तो वो भी आप इसमें मॉडिफाइड कर सकते हो, ठीक है।
तो आज के लेक्चर में बस इतना ही। तो इस जो टॉपिक जो चल रहा है, जो पेंडोरा टॉपिक है, तो इसकी कुछ इन्फॉर्मेशन आप खुद भी सर्च कर लेना अगर कोई टॉपिक रह जाता है। वैसे ये काफ़ी न्यूज़ में, काफ़ी न्यूज़ में रहा है, तो इसके मैंने सारी कुछ टर्म तो बताए दिए हैं, जैसे कि सेल्फ कंपनी हो गई या ट्रस्ट हो गया या जो टैक्स जो है टैक्सेशन सिस्टम है, या इंडिया के जो इंडिया के जो कॉपरेशन है बाकी अदर कंट्रीज़ के साथ, ये बाकी सब चीज़ें तो मैंने समझा दिया है। तो आगे और कोई भी डेवलपमेंट या कोई भी चीज़ इसमें आती है तो, तो उसके लिए मैं वीडियो बना दूंगा। तब तक के लिए धन्यवाद एंड जय हिंद।